हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में हम लोग UGC NET exam second paper geography subject से जो है 50 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। आप सभी को पता है कि प्रीवियस ईयर को ये क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं, तो यहाँ पर सभी क्वेश्चन को हम क्या करेंगे कि प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट करेंगे। क्वेश्चन को मैं पढ़ूंगा, उसके साथ ही साथ जो चार विकल्प हैं उसे मैं बताऊंगा और आपको सही आंसर क्या करना है कमेंट बॉक्स में बताना है। और लगे कि वीडियो फास्ट है, लगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन पे मैं चला जा रहा हूं, तो आपको करना क्या है कि जैसे ही मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूं वैसे ही आपको वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, फिर उसके बाद से सही आंसर आपको बताना है। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन पूछा क्या जा रहा है कि सैन एंड्रियंस भ्रंश निम्नलिखित में से किसका घोतक है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला जो ऑप्शन है बेनियाफ क्षेत्र का, बी है पट्टिका का रचनात्मक मार्जिन, सी है पट्टिका का विध्वंसक मार्जिन और डी है पट्टिका का कंजर्वेटिव मार्जिन। तो अब आपको बताना है कि सैन एंड्रियंस भ्रंश का निर्माण इन चारों विकल्पों में से किस कारण से होता है, उसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर पट्टिका का कंजर्वेटिव मार्जिन। कंजर्वेटिव मार्जिन का मतलब होता है संरक्षी प्लेट आपका, जैसे दो प्लेटें होती हैं इस प्रकार से आप देख सकते हैं, और ये विपरीत दिशा में गति करती हैं और यही गति जो होता है ये संरक्षी प्लेट, यानी कि यहाँ पर प्लेटों का ना विनाश होता है और नई प्लेटों का निर्माण भी नहीं होता है। तो इसके ही किनारों पे जब रगड़े खाती है तो आपका यहाँ पे सैन एंड्रियंस भ्रंश का क्या होता है, निर्माण होता है, ये आपको याद रखना है। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से हिम घाव प्राकृतिक रूप से सर्वाधिक विनाशकारी होते हैं। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। क्या अदृढ़ हिम, ऑप्शन ए दिया गया, बी दिया गया पट्ट, और सी दिया गया चूर्णी हिम, और डी दिया गया आर्द्र हिम। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि कौन से हिम घाव प्राकृतिक रूप से सर्वाधिक विनाशकारी होते हैं। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी पट्ट। पट्ट हिमघाव प्राकृतिक रूप से सर्वाधिक विनाशकारी होते हैं, ये आपको याद कर लेना है और ये क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि यदि किसी वलन में दोनों किनारे समानांतर होने के साथ एक दूसरे के क्षैतिज भी हो तो यह किस प्रकार के वलन के उदाहरण होंगे। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। क्या सम्मत वलन या सायन वलन या विवृत वलन या संवृत वलन। इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी, सायन वलन। सायन वलन। क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि यदि किसी वलन के दोनों किनारे समानांतर होने के साथ एक दूसरे के क्षैतिज भी हो तो इस प्रकार के वलन को सायन वलन कहा जाता है। इसे आपको क्या करना है, याद रखना है। सायन वलन आपको, वलन का मतलब फोल्ड होता है। जैसे आप देखेंगे पर्वतीय क्षेत्रों में जाएंगे तो ऐसे आपको वलित रूप से पर्वत देखने को मिलेंगे, यही फोल्ड आपका क्या होता है, वलन होता है। आपको इसे याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि माउंट सेंट हेलेंस विश्व के किस भाग में अवस्थित है। इन चारों में से आपको बताना है। पहला जो ऑप्शन यहाँ पर दिया गया संयुक्त राज्य अमेरिका में, बी है जावा सागर में, सी है अंडमान सागर में और डी है एजियन सागर में। तो आपको क्या बताना है कि माउंट सेंट हेलेंस विश्व के किस भाग में अवस्थित है। कमेंट बॉक्स में आपको सही आंसर बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है माउंट सेंट हेलेंस जो है स्थित है, ये आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस क्रिया की वजह से निम्नावलन पैदा होता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि किस क्रिया के द्वारा निम्नावलन जो है पैदा होता है। पहला ऑप्शन दिया गया है परपटी विभंजन से, बी है परपटी मुड़ान से और सी है निमज्जन से और डी है यहाँ पर उन्मज्जन से। तो यहाँ पर सही आंसर क्या करना है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, परपटी मुड़ान के वजह से जो है निम्नावलन पैदा होता है। यानी कि ऊपर का भाग आपको पता है कि पृथ्वी के क्रस्ट है, भूपर्पटी है और इसमें ही मुड़ान की वजह से दबाव के कारण जो है वलन जो है क्या होता है, पैदा होता है। कौन सा? निम्नावलन, ये आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा परिध्रुवीय प्रशांत ज्वालामुखी पट्टी का भाग नहीं है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला जो ऑप्शन है एलिसियन द्वीप समूह, बी है मिंडनाओ द्वीप समूह और सी ऑप्शन दिया गया है ओजर्स द्वीप समूह और डी है सखलानी द्वीप समूह। तो इन चारों विकल्पों में से आपको क्या बताना है कि कौन सा परिध्रुवीय प्रशांत ज्वालामुखी पट्टी का भाग नहीं है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर ओजर्स द्वीप समूह जो है परिध्रुवीय प्रशांत ज्वालामुखी पट्टी का भाग नहीं है। बाकी के सारे विकल्प जो है वो परिध्रुवीय प्रशांत ज्वालामुखी पट्टी के भाग हैं, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वह विचार किसने दिया था कि एक हिमयुग या जिसके दौरान उत्तरी यूरोप का अधिकांश हिस्सा हिमाच्छादित था। इन चारों विकल्पों में से बताना है कि यह किसके विचार थे, किसने कहा था। क्या ऑप्शन ए सही होगा, डब्ल्यू एम डेविस ने कहा था, बी है एल अगासिज है, और फिर सी है डब्ल्यू पेंग और डी है एस सी रैमसे। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है एल अगासिज। इसका नाम पूरा है लुइस अगासिज, इसे नाम इस नाम से ही आपको याद रखना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि वह विचार किसने दिया था कि एक हिम युग या जिसके दौरान उत्तरी यूरोप का अधिकांश हिस्सा हिस्सा जो है हिमाच्छादित था, वो लुइस अगासिज के द्वारा बताया गया था। ये आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट में पूछा जा रहा है कि एक रूपतावाद का सिद्धांत किसने दिया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये पीजीटी ज्योग्राफी में भी क्वेश्चन पूछता है, इसके साथ ही साथ आपके UGC NET के एग्जाम में भी पूछता है, तो इसे आपको याद रखना है। पहला ऑप्शन दिया गया है कॉटन, बी ऑप्शन है डट्टन और सी ऑप्शन है हट्टन और डी ऑप्शन है डाल्टन। तो इन चारों में से सही आंसर क्या है, एक रूपतावाद का सिद्धांत किसने दिया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका हट्टन महोदय, जेम्स हट्टन के द्वारा जो है एक रूपतावाद का सिद्धांत दिया गया था, ये आपको याद रखना है। इसके साथ ही साथ इनसे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्तमान जो है भूत की कुंजी है, तो ये भी कॉन्सेप्ट किसने बताया था? जेम्स हट्टन महोदय ने ही बताया था, ये आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी के विश्व वितरण के सही ढंग से जो है वर्णित करता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। क्वेश्चन को अच्छे से समझिए कि इन चारों विकल्पों में से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी के विश्व वितरण के सही ढंग को जो है वर्णित करता है, वही आपको सही आंसर जो है बताना है कमेंट बॉक्स में। पहला है यहाँ पर यह युवा मुड़दार पर्वत श्रृंखला से संबंध जो है यहाँ पर पाए जाते हैं, और बी है यहाँ पर यह नदी के बाढ़ वाले मैदान में होते हैं, और सी है यह पुराने क्षयित पहाड़ की श्रृंखला में संबंध रखते हैं, और डी है यह समुद्र बेसिन के आसपास श्रृंखला बनाने को अभिमुख होते हैं। तो इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर बताना है। तो देखिए यहाँ पर तो ऑप्शन डी जो है यहाँ पर हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यह समुद्र बेसिन के आसपास श्रृंखला बनाने को अभिमुख होते हैं। क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि इन चारों विकल्पों में से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी के विश्व वितरण के सही ढंग को जो है वर्णित करता है, तो यह समुद्र बेसिन के आसपास श्रृंखला बनाने को अभिमुख होते हैं, ये याद रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि रिया तट निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला जो ऑप्शन है निष्प्रभावित तटरेखा की, बी है संयुक्त तटरेखा की, सी है निमग्न ऊपरी भूमि तटरेखा की और डी है उन्मज्जित ऊपरी तटरेखा की। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि रिया तट जो है किसका उदाहरण है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, निमग्न ऊपरी भूमि तटरेखा का जो है यहाँ पर उदाहरण है रिया तट, इसे आपको याद रखना है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भू आकृतियों के निम्नलिखित समूहों में से कौन सी अपर्दनीय विशेषताएं हैं, यानी अपर्दन के द्वारा वह स्थल आकृतियों का निर्माण हुआ है, उसी के बारे में हमें बताना है कि इन चार विकल्पों में से कौन सी ऐसी स्थल आकृतियां हैं जिनका निर्माण अपर्दन के द्वारा होता है। पहला जो ऑप्शन है यहाँ पे निश-, निश्चूनतमा, और उसके बाद से ये इसी में कामा दे के दिया गया है प्राकृतिक लेबिस और स्टेक और टेलेस। बी ऑप्शन में दिया गया है हिमगहवर, यारडांग, गार्ज और घोलरंद, और सी है प्राकृतिक सेतु, पुलीन, हिमनद, तारानुमा, बालू स्तूप, और डी है हिमोड, हिमगहवर, यू आकार की घाटी। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा विकल्प है जो अपर्दनात्मक क्रियाओं के द्वारा जो है निर्मित होता है। तो देखिए यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा राइट आंसर, हिमगहवर, यारडांग, गार्ज और घोलरंध्र जो है अपर्दन के द्वारा निर्मित स्थल आकृतियां हैं। घोलरंध्र जो है आपका भूमिगत जल द्वारा जब चूना पत्थरों का जो है, गल मतलब चूना पत्थर जो है पानी के साथ क्रिया करते हैं तो घोलरंध्र जैसे जो है स्थल आकृतियां देखने को आपको मिलती हैं। गार्ज भी नदी के द्वारा जो है निर्मित अपर्दनात्मक क्रिया द्वारा निर्मित स्थल आकृति है। यारडांग वायु के द्वारा अपर्दनात्मक स्थल आकृति है और हिमगह्वर जो है हिम नदी के द्वारा अपर्दनात्मक स्थल आकृति है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन भी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन में यही पूछा गया कि कौन सी भू आकृति अपर्दनी, अपर्दनीय विशेषताएं हैं उनके अंदर, तो ऑप्शन बी के अंदर जो है अपर्दनीय विशेषताएं हैं। तो ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और ये क्वेश्चन आपका मैचिंग वाला है, यानी मिलान वाला क्वेश्चन। एक तरफ सूची वन दिया होता है, दूसरी तरफ सूची दो। तो सूची वन को सूची दो के साथ हमें क्या करना है, मैच करना है। तो आप देख सकते हैं सूची वन में जो है भूगोलवेताओं का नाम दिया गया है और सूची दो में पुस्तक संबंधी जो है तथ्य दिए गए हैं और हमें इसे क्या करना है, मैच करना है। और नीचे दिए गए सही विकल्प का चयन हमें करना है, यानी कि मैच करने के बाद जो भी कूट आपका यहाँ पे इन चारों विकल्पों में से सही बैठता है उसको सही करके जो है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए यहाँ पर हम इसे मैच कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है जॉन पॉलिक। तो जॉन पॉलिक किसके साथ मैच करेंगे, ये पहले के साथ आपका मैच कर जाएगा जॉन पॉलिक।
पहले के साथ इसे हम मैच कर लेते हैं। जॉन पॉलिक जो है इंट्रोडक्शन टू कंट्रोल जियोमॉर्फोलॉजी नाम की पुस्तक इन्होंने लिखी है। और दूसरा है स्टीफन टर्डजिल जो है ये मैच करेगा दूसरे के साथ यहाँ पे लाइमस्टोन जियोमॉर्फोलॉजी इनकी है। और सी है सी एच क्रिक में, तो ये जो है तीसरे के साथ मैच हो जाएगा यहाँ पे the work of the river के संदर्भ में इन्होंने लिखा है। फिर डी है चार्ल्स लाइस, इनका जो मैच हो जाएगा वो चौथे के साथ प्रिंसिपल ऑफ जियोलॉजी जो है इनकी बुक है। तो ऐसे आपको मैच कर लेना है। यहाँ पर तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, पूछ लिया गया है कि क्वेश्चन का आंसर जो है यानी मैचिंग सामने ही सामने दे दिया है। इस तरीके से एग्जाम में किया जाता है और आप कंफ्यूज होते हैं कि नहीं बड़ा आसानी से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया है, तो ऐसा नहीं होता है। कभी-कभी इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लेता है और कभी ऊपर नीचे आपके विकल्प को कर देगा। तो सही आंसर जब आपको पता रहेगा तो आप किसी भी तरह से इसे मैच कर लेंगे और आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो आप देखिए जैसे हमने मैच किया उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा क्या है राइट आंसर, क्योंकि सीरियल वाइज यही दिया, ए का पहला, बी का दूसरा, सी का तीसरा और डी का चौथा, और वैसे ही हमने इसको मैच किया है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि यह वक्तव्य वर्तमान भूतकाल की कुंजी है, किस विद्वान द्वारा प्रतिपादित किया गया है, इसको बताना है इन चारों विकल्पों में से। पहला है डब्ल्यू एम डेविस, यहाँ पर एस लिखा है, और बी है फेंक, और सी है जेम्स हटन, और डी है रिच थॉपेन। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर आपको बताना है कि वर्तमान भूतकाल की कुंजी है ये वक्तव्य किस भूगोलवेत्ता के द्वारा कहा गया था। इसके बारे में मैंने अभी ऊपर एक क्वेश्चन करा रहा था और मैंने आपको बताया था कि वर्तमान भूतकाल की कुंजी है ये किसका है, ये जेम्स हट्टन महोदय ने जो है वक्तव्य कहा था, ये आपको याद रखना है। और एक एकरूपतावाद से ये संबंधित है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि मैंने ऊपर आपको कराया। तो यहाँ पर ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भू अभिनति को घेरे दृढ़ भूभाग को कोबर ने क्या कहा था। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला ऑप्शन है क्रेटोजन कहा था, बी है प्रीमारम्स कहा था, और सी है एंड्रम्स कहा था, और डी है मोनाड नोक कहा था। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि भू अभिनति को घेरे दृढ़ भूभाग को कोबर ने क्या कहा था। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, उसको जो है क्रेटोजन कहा था। भू अभिनति को घेरे दृढ़ भूभाग को कोबर ने क्रेटोजन कहा था, इसलिए इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए क्या हो जाएगा राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि अपरदन की प्रक्रिया में विलयन के द्वारा पदार्थ का अपनयन या रिमूवल क्या कहलाता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है क्या अपघर्षण कहलाता है, बी है सन्निघर्षण कहलाता है, सी संरक्षण कहलाता है और डी अधखतन कहलाता है। तो सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, संरक्षण कहलाता है। अपरदन की प्रक्रिया में विलयन के द्वारा पदार्थ का अपनयन या रिमूवल क्या कहलाता है? संरक्षण कहलाता है। इसे आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 16। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि पेनी प्लेन की अवधारणा निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित की थी। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला जो ऑप्शन है स्विंटन, और फिर उसके बाद से बी है जॉनसन, सी है डेविस और डी है क्रिकमे। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि पेनी प्लेन की अवधारणा किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर क्रिकमे के द्वारा जो है पेनी प्लेन की अवधारणा जो है प्रतिपादित की गई थी। ये आपको याद रखना है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 17। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि चूना पत्थर की गुफाओं की उत्पत्ति से संबंधित द्विचक्रीय सिद्धांत के प्रतिपादक जो है कौन है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला ऑप्शन है सिवर्टन और बी है गार्डनर और सी है यहाँ पर डब्ल्यू एम डेविस और डी है मैलेट। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि चूना की गुफाओं की उत्पत्ति के संदर्भ में जो द्विचक्रीय सिद्धांत है वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number C, W M Davis के द्वारा जो है चूना पत्थर की गुफाओं की उत्पत्ति के संदर्भ में द्विचक्रीय सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। तो ऑप्शन सी क्या है हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भू अभिनति की अवधारणा किसने प्रतिपादित की थी। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कई बार ये क्वेश्चन UGC NET के एग्जाम में रिपीट हो चुका है। पहला ऑप्शन है होल्मस, बी है जेम्स हटन, सी है हाला एवं डाना और डी है जे डब्ल्यू पावेल। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। वैसे इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, हाला एवं डाना। भू अभिनति की अवधारणा किसके द्वारा प्रतिपादित की गई है? तो हाला एवं डाना के द्वारा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 19। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि कॉस्मोग्राफी शब्द का प्रतिपादित प्रतिपादन जो है और उसे यूरेनोग्राफी और ज्योग्राफी में विभाजित किसने किया था। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। देखिए पहला ऑप्शन है रिटर, बी ऑप्शन है पेस्चल और सी ऑप्शन है हम्बोल्ट और डी है वारेनियस। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर हम्बोल्ट। कॉस्मोग्राफी शब्द का इस्तेमाल हम्बोल्ट महोदय ने किया था और उसे यूरेनोग्राफी और ज्योग्राफी में विभाजित भी करने का काम किया था। तो ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि गुटेनबर्ग असंतता किसके बीच पाई जाती है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है पपड़ी और प्रवार, बी है प्रवार और कोड के बीच में, सी है ऊपरी कोड और निचला कोड, और डी है यहाँ पर ऊपरी प्रवार और निचला प्रवार। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही राइट आंसर जो आपका हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर प्रवार और कोड के मध्य जो है गुटेनबर्ग असंतता जो है पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 21। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नदी समतल की अवधारणा किसने प्रतिपादित किया था। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है सी ए कॉटन के द्वारा, बी है वॉन रिचथोपेन के द्वारा, सी है क्रिकमे के द्वारा और डी है अल्फ्रेड वॉन वेगनर के द्वारा। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि नदी समतल की अवधारणा किसने प्रतिपादित की थी। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर क्रिकमे महोदय के द्वारा जो है नदी समतल की अवधारणा जो है प्रतिपादित की गई थी, इसे आपको याद रखना है और इस क्वेश्चन का हमारा option number C right answer है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 22। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि अनात शैल स्तर पर क्षैतिज रेखा की दिशा को क्या कहा जाता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। क्या उसे नतिलंब कहा जाता है, बी ऑप्शन है नति कहा जाता है, सी है आपका अपनति कहा जाता है और डी है मुक्त फलक कहा जाता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। वैसे इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर नतिलंब कहा जाता है। अनात शैल स्तर पर क्षैतिज रेखा की दिशा को क्या कहा जाता है, नतिलंब कहा जाता है, ये आपको याद रखना है और इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हमारा हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 23। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि पैटरनास्टर झील क्या है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला दिया गया ऑप्शन हिमनदी या सोपानों पर झील है ये एक प्रकार की, बी है ज्वालामुखी उत्पत्ति झील है और सी है समुद्री अपरदन द्वारा जल के उथले क्षेत्र से बनी झील है और डी है नदी विसर्प से कटी अर्ध चंद्राकार आकार की झील है। तो अब आपको इन चारों विकल्पों में से बताना है कि पैटरनास्टर झील क्या है। तो देखिए इस क्वेश्चन का हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, हिमनदीय सोपानों पर बनी एक प्रकार की झील है आपकी पैटरनास्टर, इसे आपको याद रखना है। और इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या है, राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 24। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भूतकाल की कुंजी वर्तमान है, यह वाक्यांश की अवधारणा किससे संबंधित है। पहला जो है सम स्थिति से, बी ऑप्शन है पटल विरूपण से और सी ऑप्शन है पट्टिका विवर्तनिकी से और डी ऑप्शन है एक रूपतावाद से। तो देखिए इसी प्रकार से क्वेश्चन अभी ऊपर मैंने आपको कराया कि भूतकाल की कुंजी वर्तमान है या वर्तमान जो है भूतकाल की कुंजी है। इसी तरीके से जो है इसे आगे पीछे करके आपसे पूछा जाता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, चाहे भूतकाल की कुंजी वर्तमान दिया जाए या वर्तमान जो है भूत की कुंजी है। और यहाँ पे एक नाम जेम्स हट्टन महोदय का आता है, वो भी आपको याद रखना है, ये उन्हीं का वक्तव्य है और एक किस जो है कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है, तो ये एक रूपतावाद से जो है पूरी तरीके से ये रिलेटेड है, आपको याद रखना है। भूतकाल की कुंजी वर्तमान है या वर्तमान की कुंजी भूतकाल है, ये एक रूपतावाद से संबंधित है और ये वाक्य जो है जेम्स हट्टन महोदय ने दिया है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 25। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि कैलिफोर्निया में सैन एंड्रियंस भ्रंश पटल सीमा और पटल गतियों के निम्नलिखित प्रकारों में से किसका उदाहरण है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है वामावर्त गति के साथ रूपांतरित सीमा, बी है दक्षिणावर्त गति के साथ रूपांतरित सीमा और सी ऑप्शन है वामावर्त गति के साथ अपसारी सीमा और डी ऑप्शन है दक्षिणावर्त गति के साथ अभिसारी सीमा। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि कैलिफोर्निया में सैन एंड्रियंस भ्रंश पटल सीमा और पटल गतियों की निम्नलिखित प्रकार में से किसका उदाहरण है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर दक्षिणावर्त गति के साथ रूपांतरित सीमा और सैन एंड्रियंस भ्रंश जो है संरक्षी किनारे, जो संरक्षी किनारा होता है, कंजर्वेटिव मार्जिन होता है, उसी के किनारे जो है सैन एंड्रियंस भ्रंश का निर्माण होता है। अभी ऊपर मैंने पहले क्वेश्चन में आपको बताया कि दो प्लेटें जो है, या इस प्रकार से मैं दिखाता हूँ, दो प्लेटें जो है विपरीत दिशा में जो है इस प्रकार से सरकती हैं, यानी बिना जो है किसी को नुकसान पहुंचाए, तो यहाँ पर न प्लेटों का विनाश होता है न नई प्लेटों का निर्माण होता है और इसी के किनारे पे जो है सैन एंड्रियंस भ्रंश जैसे निर्माण होता है भ्रंश का, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 26। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नजका पटल किस दिशा की ओर बढ़ रहा है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कई बार ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। पहला ऑप्शन है पूर्व दिशा की ओर, बी है पश्चिम दिशा की ओर, सी है दक्षिण दिशा की ओर और डी है उत्तर दिशा की ओर। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, पूर्व दिशा की ओर। नजका पटल किस दिशा की ओर बढ़ रहा है, तो पूर्व की ओर बढ़ रहा है, ये आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 27। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भव्य डिनोसार के परिक्षेपण में निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण परिघटना है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। भव्य डिनोसॉर के परिक्षेपण में निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण परिघटना है, इन चारों में से आपको बताना है। पहला है ज्वालामुखी उद्गार, बी है क्षेत्रीय भ्रंशन और सी है वैश्विक शीतन और डी है महाद्वीपीय विस्थापन। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, महाद्वीपीय विस्थापन जो है इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी राइट आंसर इस क्वेश्चन का।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 28। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भूस्थल आकृति विशेषताओं वाला समूह क्षरण प्रक्रिया का परिणाम है, इन चारों में से बताना है। क्षरण प्रक्रिया का जो है वो परिणाम है। पहला जो ऑप्शन दिया गया एस्कर, फीबोर्ड, ये फियोर्ड हो जाएगा, फीबोर्ड है, फियोर्ड और भी आकार की घाटी सिफ। बी ऑप्शन है सार्क, आरेट, प्याला, स्टिक और सी ऑप्शन है हिमोड, बरखान, पिनेकिल और तरंग निर्मित प्लेटफॉर्म और डी ऑप्शन है लिविस और स्टेगमाइट और मोडो सॉरी मोनो मोनोडनाक होता है और फिर उसके बाद से ड्रमलिन है। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि एक भूस्थल आकृति विशेषताओं वाला समूह क्षरण प्रक्रिया का परिणाम कौन सा ऑप्शन है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे सार्क, आरेट और प्याला स्टिक जो है एक भूस्थल आकृति विशेषताओं वाला समूह क्षरण प्रक्रिया का परिणाम है, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 29। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक अभिकथन ए है और दूसरा तर्क आर है। कथनों को पढ़िए और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव हमें करना है। यानी दो कथन दिए गए हैं उसे हमें पढ़ना है और सही आंसर इन चारों विकल्पों में से बताना है। तो पहले अभिकथन को पढ़ते हैं। देखिए इसमें दिया गया कि पट्टिका उपांत या प्लेट मार्जिन और ज्वालामुखी क्षेत्र स्पष्ट रूप से एक दूसरे से संबंधित होते हैं। तर्क है अधिकांश ज्वालामुखी क्षेत्र अभिसरण पट्टिका सीमाओं पर अवस्थित होते हैं। तो अब आपको बताना है क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। अब देखिए अभिकथन में यही बताया गया कि पट्टिका उपांत या प्लेट मार्जिन जो है ज्वालामुखी क्षेत्र स्पष्ट रूप से एक दूसरे के साथ संबंधित होते हैं। तो जाहिर सी बात है कि जहां प्लेट आपस में आकर टकराती हैं, दो प्लेटें हैं और ये आमने सामने आकर टकराती हैं तो यहाँ पर भी ज्वालामुखी क्रिया संबंधी होगी। अगर ये विपरीत दिशा में जाती हैं तो भी ज्वालामुखी संबंधित क्रिया होती है। तो यही पूछा जा पूछा जा रहा है कि प्लेट उपांत या प्लेट मार्जिन और ज्वालामुखी क्षेत्र स्पष्ट रूप से एक दूसरे के साथ संबंधित है, तो हाँ ये संबंधित है। तर्क बताया गया कि अधिकांश ज्वालामुखी क्षेत्र अभिसरण पट्टिका सीमाओं पर अवस्थित होते हैं, यानी प्लेटें आमने सामने जब आकर टकराती हैं तो ज़्यादातर ज्वालामुखी का निर्माण होता है यहाँ से। यानी कि जैसे आपको पता है क्रस्ट मेंटल कोड, तो आपको पता है कि क्रस्ट के नीचे जो है एक लिक्विड फॉर्म में लेयर आपकी होती है और जब ये प्लेटें जब आपस में आके अभिसरित होती हैं तो यहाँ पर जो भारी प्लेट होती है जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है वो नीचे की तरफ चला जाता है और गर्म होने के यानी नीचे का जो मैटर लिक्विड फॉर्म में है उसका टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण ये पार्ट जो है क्या होता है उसमें मेल्ट हो जाता है और यहाँ से जो मैग्मा ऊपर निकल कर आता है इस प्रकार से ज्वालामुखी का निर्माण होता है। तो I hope कि ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टी। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि मेंटल के ऊपरी भाग जिसके ऊपर पृथ्वी की परपटी प्लवन को क्या कहा जाता है, यानी कि मेंटल के ऊपरी भाग जिसके ऊपर पृथ्वी की भूपर्पटी जो है प्लवन करती है, तैरती है, उसको क्या कहा जाता है। पहला है गुरुमंडल यानी कि बैरीस्फेयर, और बी है मैसोस्फेयर, और सी ऑप्शन है हाइड्रोस्फेयर, और डी ऑप्शन है एस्थेनोस्फेयर। तो सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number D asthenosphere. Asthenosphere के ऊपर जो है हमारा परपटी वाला जो भाग है, स्थल वाला भाग है, क्रस्ट वाला जो भाग है, वो क्या कर रहा है, तैर रहा है। नीचे वो लिक्विड फॉर्म में है आपका एस्थेनोस्फेयर, जिसको अंतः दुर्बल मंडल भी कहते हैं, और ऊपर वाला जो क्रस्ट वाला भाग है इसके ऊपर क्या कर रहा है, ये तैर रहा है। तो ऑप्शन डी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से विद्वानों के किस समूह ने धाराओं द्वारा पार्श्विक क्षरण की पेडिमेंट के निर्माण में भूमिका पर बल दिया है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है मे कुगी पेज और ब्लैक वेल्डर, बी है मेकुगी ब्लैक वेल्डर जॉनसन, सी है पेज जॉनसन लॉसन, और डी है पेज और ब्लैक वेल्डर और जॉनसन। तो इन चारों विकल्पों में से आपको सही आंसर बताना है कि किस समूह ने जो है धाराओं द्वारा पार्श्विक क्षरण की पेडिमेंट के निर्माण में भूमिका पर बल दिया है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, पेज और ब्लैक वेल्डर जॉनसन ने जो है यहाँ पर पार्श्विक क्षरण की पेडिमेंट के निर्माण में भूमिका पर बल दिया है। ये आपको याद रखना है। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि चूना पत्थर गुफाओं के उद्गम का दो चक्रीय सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको अभी ऊपर कराया था, जो है चूना पत्थर गुफाओं के उद्गम द्वारा, यानी उद्गम कैसे होता है उससे संबंधित जो दो चक्रीय सिद्धांत है वो किसने दिया है। पहला ऑप्शन है यहाँ पर इश्विन रटन ने, और दूसरा है डेविस ने, और यहाँ पे सी ऑप्शन है मैलोट ने, और डी ऑप्शन है गार्डनर। तो आपको सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि मैंने इस क्वेश्चन को आपको ऊपर कराया था, तो इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जितने भी ये मैं क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन जियोमॉर्फोलॉजी से है, भू आकृति विज्ञान से है, जो कि आपके सेकंड पेपर ज्योग्राफी का पहला यूनिट है। तो ये सारे 50 क्वेश्चन जो मैं आपको करा रहा हूँ इसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी शामिल हैं, और ये सारे क्वेश्चन को आपको प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट करने हैं। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। कुछ ऐसे भी क्वेश्चन इसमें हैं जो आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाएंगे थोड़े से वर्ड के करेक्शन के साथ या वर्ड चेंज करके। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 33। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि विवर्तनिकी बल के कारण निम्नलिखित में से किस लक्षण का निर्माण होता है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है यहाँ पर हैंगिंग वैली, बी है यू आकार वाली घाटी, और सी है अंध घाटी, और डी है रिफ्ट घाटी। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि विवर्तनिकी बल के कारण इन चारों विकल्पों में से किस लक्षण का निर्माण होता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, रिफ्ट घाटी का निर्माण विवर्तनिकी बल के कारण होता है। बाकी यू आकार वाली घाटी जो होती है ये नदी के अपरदन के द्वारा जो है इसका शेप बन जाता है यू आकार का, इस प्रकार से घाटी। तो ये जो है आपका नदी के द्वारा होता है जो जल बह का जल बहते हुए आता है। फिर अंध घाटी जो है भूमिगत जल के द्वारा जो है अंध घाटी का निर्माण होता है, ठीक है। लेकिन रिफ्ट घाटी का निर्माण विवर्तनिकी बल के कारण होती है, इसे आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 34। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि कोनार्ड विच्छिन्नता निम्नलिखित में किसके बीच पाई जाती है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला यहाँ पर ऑप्शन है बाहरी और भीतरी कोर के बीच में, बी है सियाल और सीमा के बीच में, और सी है यहाँ पर सीमा और निफे के बीच में, और डी है ऊपरी मेंटल और निचली मेंटल के बीच में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, सियाल और सीमा के बीच में जो है कोनार्ड विच्छिन्नता जो है पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 35। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान क्रेटन से संबंध है या संबंधित है। इन चारों विकल्पों में से बताना है। पहला जो ऑप्शन है ग्रेनाइट से है, बी ऑप्शन है संगुटिका से है, और सी ऑप्शन है स्लेट से है, डी ऑप्शन है फ्लाइट से है। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। वैसे इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, ग्रेनाइट का। निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान क्रेटन से संबंध रखती है? तो ग्रेनाइट जो है क्रेटन से ये पूरी तरीके से संबंधित है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 36। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित पर्वतों में से किसका निर्माण एक महासागरीय और एक महादेशीय पट्टिका के अभिसरण से हुआ है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है यूराल पर्वत का, बी ऑप्शन है अल्पास पर्वत का, सी है एंडीज पर्वत का, और डी है अपलेशियन पर्वतमाला का। तो इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि किस पर्वत का निर्माण एक महासागरीय और इसके साथ ही साथ एक महादेश महादेशीय पट्टिका के अभिसरण से हुआ है, यानी कि महासागरीय प्लेट और जो आपका स्थल भाग वाला जो प्लेट है महादेशीय प्लेट, इनके अभिसरण से उस पर्वत का निर्माण हुआ है। तो वो पर्वत कौन सा है? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, एंडीज पर्वत का निर्माण जो है यहाँ पर एक महासागरीय और एक महादेशीय पट्टिका के अभिसरण से हुआ है। ये आपको याद रखना है। इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 37। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि काष्ठ प्रदेशों में चट्टानों के अपक्षय के लिए निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से कौन सा एक उत्तरदायी है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। काष्ठ प्रदेशों यानी कि चूना प्रदेशों की यहाँ पर बात हो रही है। अपक्षय के लिए जो है निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से कौन सा एक उत्तरदायी है। पहला है हाइड्रोलिसिस, बी है कार्बनीकरण, सी है ऑक्सीकरण, डी है ढाल मलबे का निर्माण। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 37 का, वो है आपका ऑप्शन नंबर बी कार्बनीकरण। काष्ठ प्रदेशों में या चूना प्रदेशों में चट्टानों के अपक्षय के लिए कार्बनीकरण जो है उत्तरदायी है पूरी तरीके से, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 38। देखिए ये मैचिंग वाला क्वेश्चन है, सूची वन को सूची दो के साथ हमें मैच करना है। तो सूची वन में नदी दिया गया है, सूची दो में डेल्टा के प्रकार दिया गया है, यानी किस नदी के द्वारा किस प्रकार का डेल्टा बनाया जाता है उसके साथ आपको मैच करना है। तो चलिए इसे मैच कर लेते हैं। आपको क्या करना है कि वीडियो को पॉज करके मैच करके सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए पहला जो आपका मैच होगा वो दूसरे के साथ मैच हो जाएगा। नील नदी जो है चापाकार डेल्टा बनाती है। उसके बाद से बी जो आपका मैच करेगा वो तीसरे के साथ मैच करेगा। यहाँ पे मिसिसिपी जो है नदी वो पंछी या पंजाकार जो है डेल्टा बनाती है। फिर गंगा जो है सी वो आपका हो जाएगा पहले के साथ यहाँ पर। अगला जो हमारा मैच करेगा गंगा सी, ये देखिए गंगा नदी भी जो है चापाकार आकृति की जो है डेल्टा बनाती है, लेकिन यहाँ पर चापाकार नील नदी भी बनाती है, तो ये दोनों आपका हो जाएगा। तो ये पूरा जो क्वेश्चन है आपका ये भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। तो यहाँ पर जो है ये आपका ज्वार नदमुख के साथ इसको मैच कराया गया है और बताया गया है, लेकिन ये चापाकार आकार की जो है डेल्टा बनाती है गंगा नदी। और टाइबर जो है अग्रवर्ती जो है प्रकार की जो है डेल्टा बनाती है, ये आपको याद रखना है। तो देखिए जैसे आपने मैच किया है उस प्रकार से जो आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा राइट आंसर। लेकिन याद रखिएगा गंगा, नील नदी, होंगसो नदी ये सभी चापाकार प्रकार की क्या करती हैं, डेल्टा बनाती हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 39। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि पैनप्लेन शब्द का अर्थ क्या है, इन चारों विकल्पों में से बताना है। ऑप्शन ए में दिया गया है कि वातीय अपरदन से निर्मित समतल सतह, बी है बाढ़कृत मैदानों को जोड़ने से निर्मित मैदान, सी है वृद्धावस्था में नदीय चक्र द्वारा निर्मित समतल सतह और डी है मानवीय हस्तक्षेप में निर्मित समतल सतह। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी का बाढ़कृत मैदानों को जोड़ने से निर्मित मैदान जो है पैनप्लेन शब्द का अर्थ है, ये आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 40। देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका कि वर्तमान विगत की कुंजी है, यह कथन किसका है। देखिए थोड़ा सा शब्द यहाँ पर चेंज कर दिया गया है, वर्तमान भूत की कुंजी है करके पूछ लिया जाएगा, वर्तमान विगत की कुंजी है। और ये भी क्वेश्चन आपका जो है प्रीवियस ईयर में पूछा गया था 2000 में, ठीक है। और वो जो मैंने इससे पहले क्वेश्चन कराया था वो 2018 में पूछा गया था। और जो सबसे ऊपर एक क्वेश्चन आपको मिला था वहाँ पे एक रूपतावाद से संबंधित जो है किसका यहाँ पर संबंध है, तो वो जेम्स हट्टन का था। तो उसी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कि वर्तमान विगत की कुंजी यह कथन किसका है, तो इसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स में दे देंगे क्योंकि इसका मैंने आंसर अभी ऊपर क्वेश्चन में बताया था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 41। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि रिया किसका उदाहरण है, रिया तट। देखिए ये भी क्वेश्चन मैंने ऊपर आपको कराया था। पहला ऑप्शन है प्राकृतिक तट का, बी है संयुक्त, और सी है उन्मज्जी ऊपरी भूमि तट का, और डी है निमग्न ऊपरी भूमि तट का। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। निमग्न ऊपरी भूमि तट का जो है उदाहरण है रिया। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 42। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भारतीय प्लेटों का अस्तित्व किसके कारण है, इन चारों विकल्पों में से बताना है। पहला है संविटक बल के कारण, और बी है तनाव बल के कारण, सी है उन्मज्जन के कारण, और डी है अवतलन के कारण। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर उन्मज्जन के कारण। भारतीय प्लेटों का अस्तित्व किसके कारण से है, तो उन्मज्जन के कारण। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 43। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भू अभिनति का समग्र सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है हाला और डाना के अनुसार, बी है ई हॉक के अनुसार, और सी है जे स्टीयर्स के अनुसार, और डी है जे डब्ल्यू इवास के अनुसार। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर आपको बताना है कि भू अभिनति का समग्र सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number B, E Hogg के द्वारा जो है भू अभिनति का समग्र सिद्धांत जो है प्रस्तुत किया गया था। अब आप बोलोगे कि कैसे ये सही है, तो देखिए यहाँ पर पूछा गया था कि भू अभिनति का समग्र सिद्धांत, और जब हाला डाना का नाम आता है तो भू अभिनति का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था, तो हाला डाना ने। लेकिन ई हॉग ने जो है इन दोनों के सिद्धांत को आपस में मर्ज करके उसको जो है एक समग्र सिद्धांत के रूप में प्रस्तुत किया था भू अभिनति के सिद्धांत को। तो इसलिए जब समग्र सिद्धांत की बात हो तो ई हॉग का सही आंसर आप टिक लगाएंगे, और जब भू अभिनति का सिद्धांत अगर पूछे तो हाला डाना आपका सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 44। देखिए ये भी क्वेश्चन आपका मैचिंग वाला क्वेश्चन है। एक तरफ सूची 1 है, दूसरी तरफ सूची 2 दिया गया है। सूची 1 में कंदरा निर्माण के सिद्धांत है और सूची 2 में विद्वान के नाम दिए गए हैं, यानी किस विद्वान के द्वारा किस सिद्धांत का निर्माण किया गया है उसके साथ आपको मैच करना है। तो यहाँ पर देखिए पहला जो आपका मैच करेगा द्विचक्रीय सिद्धांत, वो किसके साथ मैच करेगा, वो यहाँ पर चौथे के साथ मैच कर जाएगा डेविस के द्वारा। चूना पत्थर, चूना पत्थर को यहाँ पर जो है आपका चौथे के साथ ये मैच हो जाएगा। चूना पत्थर की गुफाओं के उद्गम या उत्पत्ति के संदर्भ में जो द्विचक्रीय सिद्धांत है वो डेविस महोदय के द्वारा दिया गया था। बी जो है आपका मैच करेगा यहाँ पर जो है भौम जल स्तर सिद्धांत, तो ये मैच करेगा पहले के साथ। ये जो है आपका स्विन स्विन रटोन का है। और फिर उसके बाद सी है यहाँ पर स्थितिक जल क्षेत्र का सिद्धांत, तो ये जो आपका मैच करेगा ये दूसरे के साथ मैच करेगा, गार्डनर का है। और डी है आकर्षण सिद्धांत, तो ये जो आपका मैच करेगा यहाँ पर तीसरे के साथ मैच हो जाएगा, मैलेट का है। तो कंदरा निर्माण के सिद्धांत यहाँ पर दिए गए थे सूची वन में और दूसरे तरफ विद्वान के नाम, और इसे आपको मैच करना था। देखिए यहाँ पर जो कूट दिया रहता है मैंने उसको टाइप नहीं कर पाया हूँ, तो इसी प्रकार से आपको मैच करना है। तो देखिए अब जैसे अगर पूछे तो ए का यहाँ पर आपका हो जाएगा चौथा, ठीक है। फिर उसके बाद से बी का आपका हो जाएगा यहाँ पर आ, पहला हो जाएगा, पहला हो जाएगा। फिर उसके बाद से आ, सी का जो है आपका हो जाएगा दूसरा, फिर उसके बाद से डी का हो जाएगा आपका तीसरा। तो इस प्रकार से आपको कूट मिल जाएंगे और इस प्रकार से जो कूट आपको दिखेगा चारों विकल्पों में से वो आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 45। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि पेडिमेंट निर्माण के पार्श्व समतलन सिद्धांत को किसने प्रस्तावित किया था। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला ऑप्शन है मैग्रो ने, बी ऑप्शन है गिलबर्ट ने, सी ऑप्शन है लॉसन ने और डी ऑप्शन है डेविस ने। इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, गिलबर्ट महोदय के द्वारा पेडिमेंट निर्माण के पार्श्व समतलन सिद्धांत को प्रस्तावित किया गया था। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 46। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक है अभिकथन ए और दूसरा है तर्कार, तर्क आर दिया गया है और नीचे दिए गए कूटों से जो है अपना जो है उत्तर हमें चुनना है। तो पहले अभिकथन को पढ़ते हैं। अभिकथन में दिया गया कि हवाई द्वीप ज्वालामुखी क्रियाओं का प्रदेश है। तर्क है अभिसरित प्लेट सीमाएं ज्वालामुखी उद्गारों के स्थल होते हैं। अब आपको इन चारों विकल्पों में चारों विकल्पों में से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है या डी सही है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर ए और आर दोनों सही हैं, किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है, क्योंकि अभिकथन ए में बताया गया कि हवाई द्वीप ज्वालामुखी क्रियाओं का प्रदेश है। आप सभी को पता है कि हवाई हवाई द्वीप में जो है बहुत सारे सक्रिय ज्वालामुखी है और इसके साथ साथ तर्क आर में जो है कि अभिसरित प्लेट सीमाएं जो है ज्वालामुखी उद्गारों के स्थल हैं, ये भी सही है, लेकिन तर्क आर जो है वो अभिकथन ए को एक्सप्लेन नहीं करता है यहाँ पर, इसीलिए हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर।
किलायू जो ज्वालामुखी है वो आपका हवाई द्वीप पर स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 47। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि मोहोरोविसिक असंतता निम्नलिखित में से किन के बीच सीमा का निर्माण करती है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है महाद्वीपीय सेल्फ महासागर पटल के बीच में, बी है दुर्बलता मंडल और स्थल मंडल के बीच में, सी है परपटी और ऊपरी प्रवार के बीच में, और डी है आपका कोर और प्रवार के बीच में। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा उसे कमेंट बॉक्स में आपको बताना है और इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर परपटी और ऊपरी प्रवार के बीच में जो है मोहोरोविसिक असंतता पेटी पाई जाती है, ये आपको याद रखना है, परपटी और ऊपरी प्रवार के बीच में। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 48। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि एक प्लेट का दूसरे प्लेट के नीचे खिसकने की प्रक्रिया को जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है या उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। पहला है अभिवहन, बी है अवनयन और सी है अभिसरण और डी है समवहन। तो एक प्लेट का दूसरे प्लेट के नीचे खिसकने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसका जो सही आंसर आपका होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, अवनयन इसे कहा जाता है। एक प्लेट का जो है दूसरे प्लेट के नीचे खिसकने की जो प्रक्रिया होती है उसे अवनयन बोला जाता है, ये याद रखना है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 49 और ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था कि सैन एंड्रियंस भ्रंश जो है यहाँ पर किस प्रकार का भ्रंश है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है रूपांतरित भ्रंश है, बी है अभिसारी भ्रंश है और सी है प्रसारी भ्रंश है और डी है निमज्जनकारी भ्रंश है। तो इन चारों विकल्पों में से सही आंसर आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number A, San Andreas भ्रंश जो है रूपांतरित भ्रंश है, इसे आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 50 और ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सरिता हिमी निक्षेप है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। पहला है पदस्थली, बी है केम वेदिका, सी है बाढ़कृत मैदान और डी है लोएश का मैदान। तो देखिए इन चारों विकल्पों में से सही आंसर क्या है उसे आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, केम वेदिका जो है सरिता हिमी निक्षेप से जो है बनती है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन में यही पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा सरिता हिमी निक्षेप है, तो केम वेदिका जो है सरिता हिमी निक्षेप है। तो यहाँ पर ये हमारा वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, जैसा कि मैंने आपको बताया और स्टार्टिंग में ही मैंने कहा था कि इस वीडियो में हम UGC NET जो है एग्जाम के लिए सेकंड पेपर ज्योग्राफी सब्जेक्ट से 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे और ये सारे क्वेश्चन आपके जियोमॉर्फोलॉजी यानी कि आपके सिलेबस में जो पहला यूनिट सबसे है जियोमॉर्फोलॉजी या भू आकृति विज्ञान, उससे हमने जो है 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर किया। इसके साथ ही साथ इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि प्रीवियस प्रीवियस ईयर के एग्जाम में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। तो कई सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं। तो अगर क्वेश्चन को आपने अच्छे से प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट किया होगा तो बहुत सारे क्वेश्चन हो सकते हैं कि आपके एग्जाम में बन जाए। अभी मैं इस यूनिट से यानी जियोमॉर्फोलॉजी या भू आकृति विज्ञान से आपको अभी कम से कम मैं अस्सी से ऊपर क्वेश्चन कराने का प्रयास करूंगा, अस्सी से या नब्बे के आसपास, ठीक है। तो इस तरीके से हंड्रेड प्लस क्वेश्चन मैं जियोमॉर्फोलॉजी से आपको करा दूंगा। और यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि हर यूनिट से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, थोड़ा सा वेरी कर जाता है किसी यूनिट को लेकर, किसी यूनिट में दो तीन क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं और किसी में ज़्यादा कर दिए जाते हैं, लेकिन एवरेज माना गया कि दस यूनिट होते हैं और इन दस यूनिट में से एक एक यूनिट से दस क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि मैं ने जो ये क्वेश्चन आपको कराया ये आपके लिए हेल्पफुल है। और किसी क्वेश्चन को लेकर अगर आपको डाउट होता है, कुछ समझ में भी नहीं आता है, कोई क्वेश्चन गलत लगता है, मैंने अपने तरफ से प्रयास अच्छे से किया है कि कोई क्वेश्चन गलत ना हो, टाइप करने में थोड़ी मोड़े वर्ड्स इधर से उधर हो जाते हैं, लेकिन कोई क्वेश्चन को लेकर अगर आपको संदेह है, डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके साथ ही साथ वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, वीडियो दूसरे दोस्तों के दूसरे दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। हमारा प्रयास है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी हेल्प की जाए और वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक करते हैं तो हमें सपोर्ट मिलता है। सपोर्ट का मतलब हमें लगता है कि नहीं, हमने जो प्रयास किया वो आ, किसी की उससे मदद हो रही है तो उससे अच्छा लगता है, पॉजिटिव इंटेंट होता है आगे काम करने के लिए। तो आप लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सक सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आप प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जब कभी भी कोई वीडियो अगर इस चैनल पे अपलोड की जाती है एग्जाम रिलेटेड या फिर हायर एजुकेशन के जॉब रिलेटेड या UGC NET पेपर की प्रिपरेशन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो या कोई टॉपिक हो, तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी के साथ मिल जाएगी और आप वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।